थोड़ा सा लोगों ने धक्का दे दिया तो कहा कि बैरिकेड तोड़ दिया।
हम्म।
अरे बैरिकेड कोई पार्लियामेंट का गेट नहीं ना था कि लोग उसमें घुस गए।
जी जी। जी।
थोड़ा सा बैरिकेड का टूटा, माने हटा, टूटा नहीं हटा, और दो चार लड़के उससे अंदर से बाहर निकल गए, मार Laticharge कर दिया गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
जो भी अधिकारी के नेतृत्व में ये Laticharge किया गया उन पर निश्चित तौर पे कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
Jitan Ram Manjhi को तो खुद ही जब बिहार में मुख्यमंत्री थे, एक मंदिर में गए तो मंदिर धुलवाया गया, तो वो तो खुद ही जो है इस प्रताड़ना को झेल चुके हैं।
जी।
लेकिन अब भाजपा जैसी पार्टी के साथ चले गए हैं तो विचार भी बदल जाता है ना।
हम्म हम्म।
कहने के लिए ऐसे लोग दलित होते हैं, लेकिन होते नहीं है दलित।
हम्म।
अब इनकी पूरी विचारधाराएं बदल गई है।
जी। हाँ।
अपने वो शोषित समाज के बारे में थोड़े ना उनको कहना है।
हाँ।
इसलिए इस बार उनका जो रोल था वो एकदम दलित विरोधी था और ये रोल आरक्षण को समाप्त करने वाले जो पार्टी भाजपा है उसके साथ सीधे तौर पे खड़े थे।
हाँ। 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 21 अगस्त को Supreme Court के खिलाफ बहुजन समाज के लोग सड़क पे थे और Bharat Bandh का ऐलान किए थे। कई जगह Laticharge हुआ तो कई जगह लोग जेल भी गए, कई जगह पे एफआईआर भी हुआ। हमारे साथ बात करने के लिए इस वक्त लेफ्ट के विधायक amarjeet kushwaha सर हैं। amarjeet kushwaha सर भी उस दिन रोड पे ही थे। सर, कैसे देख रहे हैं Laticharge हुआ, दलित छात्रों को Patna में बलपूर्वक मारा गया?
Laticharge की चाहे जितना भी निंदा की जाए वो कम होगा।
जी।
और मैं समझता हूँ कि दिल्ली और Patna की सरकार एकदम तानाशाह सरकार के रूप में सामने आई।
जी। जी।
और आप जानते हैं कि बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान में जो आरक्षण का प्रावधान लाया वो सामाजिक रूप से जो वंचित समाज था, शोषित समाज था, उसको जो है मुख्य धारा में लाने के लिए आरक्षण का प्रावधान लाया था।
हाँ। जी।
और आज हम लोग देख रहे हैं कि ये लोग उसमें छेड़छाड़ करके, उसमें आरक्षण के भीतर आरक्षण की बात करके, क्रीमी लेयर की बात करके, एक सोची समझी साजिश के तहत उस आरक्षण को समाप्त करना चाहते हैं।
हम्म। जी।
ये बात सही है कि अभी भी समाज के, माने दलित समाज के ही, एस टी एस सी के ही कुछ लोग बहुत ही पीछे हैं, जैसे भंगी जाति है, डोम जाति है, मुसहर जाति है, तो इनको सरकार स्पेशल योजना लेकर के इनके आर्थिक विकास की दिशा में कार्य करे, लेकिन आरक्षण में छेड़छाड़ करके और ये काम करने की जो कोशिश है तो हम समझते हैं ये संविधान के भावना के, मूल भावना के खिलाफ है और कोई भी छेड़छाड़ संविधान की मूल भावना के खिलाफ है और उसमें करने का अधिकार भी पार्लियामेंट को है, दूसरे किसी संस्था को नहीं है।
हम्म। हाँ। हम्म। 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 लेकिन सर, आखिर इस तरह का जो आदेश Supreme Court देती है जिसमें जनता नाराज़ हो जाती है, एक समुदाय के लोग नाराज़ हो जाते हैं, तो आखिर क्यों इस तरह का डिसीजन देती है? क्या केंद्र सरकार की मिली भगत रहती है क्या?
देखिए, हम लोग देखें कि बिहार में जब जातीय गणना हुआ था, हम लोग के साथ में जब नीतीश जी आए थे तो जातीय गणना हुई।
जी।
जातीय गणना के बाद जब आरक्षण की बात आई कि भाई नब्बे प्रतिशत आबादी बिहार में पिछड़ा, अति पिछड़ा और एस टी एस सी का है और बाकी दस प्रतिशत आबादी जो है अन्य लोगों का है, अपर कास्ट का है, तो आरक्षण का जो माने हिस्सेदारी होना चाहिए वो बहुत ही कम है।
हम्म। हम्म।
इस आधार पर आरक्षण के दायरे में विस्तार किया गया, पैंसठ प्रतिशत किया गया।
जी।
सदन में हम लोग देखें कि बीजेपी वाले आरक्षण के सवाल पर सहमति व्यक्त किए।
हम्म। हम्म।
जब उसको उस प्रस्ताव को पास करना था तो सर्वसम्मति से पास हुआ।
जी।
तो सदन में तो यह रोल था, लेकिन हम लोगों ने जब इसको नवी सूची में डालने के लिए भेजा गया तो उस समय वहाँ की जो सरकार है आज तक नहीं डाली, जिसके चलते हाई कोर्ट ने उसको रद्द कर दिया।
हम्म। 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 रद्द कर दिया। हम्म।
अगर ये नवी सूची में डाल दिया गया होता तो इसमें हाई कोर्ट का कोई हस्तक्षेप नहीं होता।
हम्म।
तो उनकी जो भावनाएं हैं, उनकी जो नीयत है, वो साफ झलक रही है कि भले ही दलित समाज के वोट लेते हैं, इसलिए दलित समाज को धोखा देने के लिए कहीं-कहीं बोलते रहते हैं या सदन में वो समर्थन कर दे रहे हैं, लेकिन अंदर से वो आरक्षण को समाप्त करने के पहले से ही योजना लिए हुए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और इनके जो मूल संगठन है आरएसएस, उसके मोहन भागवत जी ने कई बार आरक्षण में बदलाव के लिए, आरक्षण पर पुनर्विचार के लिए, आरक्षण में संशोधन के लिए उन्होंने कई बार कहा है।
हम्म। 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 जी।
तो इससे साफ लगता है कि बीजेपी नहीं चाहती है।
हम्म।
अब Supreme Court की को माननीय उच्चतम न्यायालय है, उस पर तो हम कैसे कह सकते कि भाजपा के कहने पर कर दिया, लेकिन मुझे लगता है कि Supreme Court ने जो निर्णय लिया वो भी संविधान के अनुकूल नहीं है और उसको निश्चित तौर पे Supreme Court को पुनर्विचार करना चाहिए, जनता की भावनाओं को देखते हुए, संविधान के मूल भावना को देखते हुए विचार करना चाहिए।
हम्म। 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 Jitan Ram Manjhi जो केंद्रीय मंत्री हैं अभी और मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं बिहार के और दलित के नेता भी हैं, वो कह रहे हैं कि Supreme Court का ये जो फैसला आया है ये ठीक है और वो सपोर्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं जो Bharat Bandh कर रहे थे वो लोग स्वार्थी हैं।
तो Jitan Ram Manjhi को तो खुद ही अभी आज के समय आज के समय में कहा जाए, जब बिहार में मुख्यमंत्री थे, एक मंदिर में गए तो मंदिर धुलवाया गया, तो वो तो खुद ही जो है इस प्रताड़ना को झेल चुके हैं।
जी। जी।
लेकिन अब भाजपा जैसी पार्टी के साथ चले गए हैं तो विचार भी बदल जाता है ना।
हम्म हम्म।
कहने के लिए ऐसे लोग दलित होते हैं, लेकिन होते नहीं है दलित।
हम्म।
अब इनकी पूरी विचारधाराएं बदल गई है।
जी। हाँ।
अपने वो शोषित समाज के बारे में थोड़े ना उनको कहना है।
हाँ।
इसलिए इस बार उनका जो रोल था वो एकदम दलित विरोधी था और ये रोल आरक्षण को समाप्त करने वाले जो पार्टी भाजपा है उसके साथ सीधे तौर पे खड़े थे।
हाँ। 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 हाँ।
इसकी ये मैं समझता हूँ कि गलत था, इसकी मैं निंदा करता हूँ, ये सही नहीं।
जी सर। सर एक अंतिम सवाल कर लेते हैं, जो Laticharge किया गया प्रशासन के द्वारा, कई लोग घायल हुए हैं, इसको कैसे देखें?
मैंने तो पहले ही कहा कि ये बहुत निंदनीय है, घोर निंदा मैं करता हूँ इस घटना की, और जो भी अधिकारी उस समय मौके पर मौजूद थे, स्वाभाविक है कि जिस तरह का निर्णय आया है, इस निर्णय से पूरे देश के भीतर भारी विरोध है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और Bharat Bandh में भी इतना व्यापक समर्थन मिला, पूरे देश के लोग सड़कों पर उतरे थे, तो इससे बात से समझ लेना चाहिए कि कितनी जो है लोगों के अंदर आक्रोश है।
हम्म। हम्म।
हम लोग उस, उस भावना को बिना समझे हुए और थोड़ा सा लोगों ने धक्का दे दिया तो कहा कि बैरिकेड तोड़ दिया।
अब आप लोग क्या करेंगे सर? हम्म। हम्म।
अरे बैरिकेड कोई थी का दीवार थोड़ी था या कि पार्लियामेंट का गेट नहीं ना था कि लोग उसमें घुस गए।
जी जी। हम्म, सड़क का दिख जी जी।
आप तीन तीन बैरिकेड लगाए रहते हैं, एक बैरिकेड अगर तोड़ ही दिया लोग, छात्र लोग, तो अगला बैरिकेड था, उसके आगे अगली अगला बैरिकेड था, वेट करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। जी जी।
लेकिन थोड़ा सा बैरिकेड का टूटा, माने हटा, टूटा नहीं हटा, और दो चार लड़के उससे अंदर से बाहर निकल गए, मार Laticharge कर दिया गया।
हाँ। हाँ। हाँ।
और मैं देखता हूँ कि Patna में जब भी कोई प्रदर्शन करने लोग आते हैं तो लोकतंत्र में हर आदमी को प्रदर्शन करने का अधिकार है।
हाँ।
प्रदर्शनकारियों को मैं बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि उन लोगों ने कोई उन लोगों ने कोई भी उपद्रव नहीं किया, कहीं भी पूरी शांतिपूर्ण तरीका से लोगों ने बंद किया।
जी जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
और यहाँ Patna में भी किया, उतना करने के बाद, उतना Laticharge के बाद भी प्रदर्शनकारियों की ओर से कोई उस तरह का प्रतिरोध थोड़े हुआ।
जी जी।
इसलिए जो भी अधिकारी के नेतृत्व में ये Laticharge किया गया, उन पर निश्चित तौर पर कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये लोकतंत्र में किसी भी सूरत में ऐसी घटना की इजाज़त नहीं दी जा सकती।
शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। तो ये इंडिया अलायंस के विधायक amarjeet kushwaha सर थे और इनका साफ कहना है कि जो भी पदाधिकारी के नेतृत्व में Laticharge हुआ उस पर कार्रवाई होनी चाहिए और इस तरह की जो घटना छात्रों के साथ घटी है ये गलत है, निंदनीय है और जो लोग समर्थन दे रहे हैं Supreme Court के फैसले के उन पर भी साफ तौर पे कह दिए हैं कि ये सीधा दलित विरोधी जो चेहरा है वो सामने आ गया है, नाम का दलित का नेता है। बहरहाल हमारी बातचीत में आपकी क्या राय है, प्रतिक्रिया दें नीचे कमेंट बॉक्स में। फेसबुक पर देख रहे हैं वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।